नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम बनाने हम वाले हैं methi के पराठे, जो बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और बहुत ही इजी तरीके से हमने इसमें बनाया है। तो चलिए देखते हैं और कैसे ये बनता है। तो देखिए, सबसे पहले हमने एक मिक्सी जार लिया हुआ है और इस मिक्सी जार में हम methi को साफ धुल करके काट लिया है और काट करके इसमें हम डाल देंगे। और इसके बाद देखिए हमने हरा मिर्चा, तो हमने दो हरा मिर्चा डाल दिया है। आप लोग इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि हमको तीखा कम बनाना है। अब इसके बाद देखिए हम डाल दिए हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट है और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि जब पानी डालेंगे तभी ये जो methi का साग है पेस्ट होगा उसका बारीक। तो देखिए हमने पेस्ट बना लिया है उसका। और ऐसे पीसेंगे इसको तो नहीं पिसाएगा, तो इसीलिए थोड़ा सा पानी डाल के ही पीसें। अब इसके बाद देखिए हमने आटा लिया हुआ है गेहूं का, तो इस गेहूं के आटे में पहले हम डाल देंगे क्रश करके अजवाइन, और इसके बाद इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद इसमें डालेंगे घी। आप लोग कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। और इनको हम मिला लेंगे। तो इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे कूटी हुई लाल मिर्च और इसके बाद इसमें डाल देंगे जो हमने methi के साग को पीस के रखा हुआ है उसको। अब इन सबको डालने के बाद अब इसको इसी से हम आटा तैयार कर लेंगे। आटे का डो इसी से तैयार हो जाएगा, इसमें पानी बिल्कुल नहीं लगेगा। और दो कटोरी आटा था तो उसमें जो मैंने methi का जो पेस्ट बनाया हो, methi मेरा आधा किलो था, तो उसको तोड़ने तोड़े हैं। तोड़ने के बाद जितना बचा है वो का उसका मैं पेस्ट बनाई हूँ। तो इसी इसी हिसाब से आप लोग बनाएं तो इसमें कम नहीं पड़ेगा और आटे का डो अच्छा से तैयार हो जाएगा। आधा किलो आटे में आधे किलो methi का साग हमने डाला है। अब देखिए हमने इसको गूँथ करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था। अब इसके बाद फिर अच्छे से गूँथ लेंगे और गूँथने के बाद अब इसका हम बनाएंगे पराठा। तो देखिए हमने फिर से इसको अच्छे से गूँथ लिया है। अब एक चकला लेंगे और इसी पे बनाएंगे। तो थोड़ा सा आटा लगा करके एकदम जिस तरह से रोटी बनता है उसी तरह बनेगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होता है, न चिपकता है। देखिए तो ये पराठा बनाने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। जिस तरह से आटे का पराठा बनाते हैं उसी तरह इसको बनाने में, इसी तरह में भी बनता है जैसे वो बनता है, लेकिन खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरह से पराठा बनाना। और बड़े तो खाएंगे, बच्चे भी इसको बहुत पसंद से खाएंगे। तो देखिए हमने इस पर घी भी लगा लिया है और घी लगा करके इसको हम एक साइड चिपका देंगे। अब देखिए इसको मैंने पराठा बना लिया है। अब इसको हम बेल देंगे। और जो लोग भी हमारे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो लोग हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक भी कर देंगे। तो देखिए हमने इस तरह से पराठा बना लिया है। और बना करके अब चलते हैं इसको सेकेंगे। तो देखिए पहले हमने तावा को गरम करके रखा हुआ है। अब इस पे जो पराठा है डाल देंगे और जब एक साइड से सिक जाएगा थोड़ा सा तो इसको हम पलट लेंगे और फिर इसके बाद दूसरे साइड से भी पलट लेंगे। अब इसके बाद इस पर लगाएंगे घी। तो आप लोग चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल बना सकते हैं, लेकिन घी से बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए हमने दूसरे तरफ भी पलट करके घी लगा लिया है। अब इसके बाद इसको फिर पलट देंगे सेक करके दबा करके। फिर देखिए हमने पलट करके अच्छे से दबा दबा के सेकना, जिस तरह से चारों तरफ से अच्छे से पक जाए, कहीं से भी कच्चा न रहे पराठा। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप लोग सपोर्ट कीजिए, इससे थोड़ा सा मनोबल बढ़ता है। तो आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट में कि ये पराठा कैसा लगा और हमारी recipe आप लोगों को कैसी लगी। तो जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं उन लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।